कि आप अपनी सफलता पसंद नहीं कर सकोगे। तो हर किसी को सफल ही होना है, लेकिन हर कोई तो सफल नहीं होता। तो तो आप फिर हम कहते हैं कि किस्मत है, भगवान है, आशीर्वाद है, ये है, वो है, लेकिन आप अपना संघर्ष पसंद कर सकते।
हेलो दोस्तों, मैं Dr. Yogendra Singh Rathore और आप लोगों के सामने लेकर के आया हूँ इनर वेलनेस ट्राइब का अगला एपिसोड। मुझे बेहद खुशी है आप लोगों को ये बताते हुए कि आज बहुत ही नॉलेजेबल और अमेजिंग और डायनामिक पर्सनालिटी हमारे बीच मौजूद हैं, जिन्होंने गुजरात के लिटरेचर में बड़ा इम्पैक्ट क्रिएट किया है। बारह से ज़्यादा नेशनल बेस्ट सेलर इन्होंने लिखी हैं और बहुत सारा इम्पैक्ट देश और विदेशों में लेक्चर्स लेके इन्होंने किया है। इनका एक काफ़ी पॉपुलर शो भी रहा संवाद, जिसके दो सौ से ज़्यादा एपिसोड बनाए गए, ई टीवी पे प्रसारित भी हुआ। आज बहुत सारा इंस्पिरेशन लेकर के वो हमारे बीच हैं। So without wasting any time please welcome Jay Vasavada ji. Thank you so much Jay ji for coming to our show and we are very happy to have you.
Thank you YSR जी, आपसे मिलके भी अच्छा लगा और ये बात करने में तो और अच्छा लग रहा है, क्योंकि जो काम आप करते हैं वो काम मैं भी करता हूँ, कुछ कुछ अलग तरह से करता हूँ, लेकिन काम तो वही करता हूँ कि भाई जितने लोग हैं उनको किस तरीके से जीने के लिए प्रेरित किया जाए।
जी
मैं तो यही कहता हूँ कि जीवन ही आपका शिक्षक है, तो आप जीने के लिए इंस्पायर हो जाओ तो बाकी सब मिल जाएगा मोटिवेशन आप।
जी, परफेक्ट परफेक्ट। सो जय जी, बहुत सारे लोग तो आपकी कहानी ऑलरेडी जानते हैं, हमारे कई यंग दर्शक भी हैं, तो मैं चाहूँगा कि अगर एक शॉर्ट में आप बता सकें कि कैसे आपकी ये लेखन की जर्नी, राइटिंग की जर्नी कैसे शुरू हुई एंड हाउ इट शेप्ड, अगर उसके बारे में कुछ बताएं तो।
जी, उसमें मुझसे ज़्यादा मैं बताना चाहूँगा कि मेरे माता पिता का रोल बहुत बड़ा है, क्योंकि आज तो वो दिवंगत है, इस दुनिया में है नहीं, लेकिन उस ज़माने में उन्होंने जो प्रेम विवाह किया तो दोनों की अलग अलग ज्ञातियाँ थी, तो उन्होंने एक ही संतान का संकल्प किया था कि भाई एक ही रहेगा और उसको कुछ डिफरेंट तरीके से हम बड़ा करेंगे।
ओके ओके okay.
तो शिक्षक थे दोनों, तो शिक्षकों के बड़ा करेंगे तो मानी वो कोई धन वाला मामला तो होता नहीं उसमें, लेकिन उन्होंने मन वाला मामला लिया धन से, धन के बजाय।
ओके राइट, okay
तो रोज की एक किताब लेके आते थे और मुझे घर पे पढ़ाया। So I am a product of home school, तो मैं घर पे ही पढ़ा।
okay,
तो खेलते हुए नहीं, मैं प्राथमिक कक्षा जिसको कहते हैं उसमें स्कूल ही नहीं गया, फिर हाई स्कूल से मैं गया बाद में।
तो आप कभी स्कूल नहीं गए थे? ओके ओके
और ये गवर्नमेंट का रूल भी है भारत में, यूरोप के कुछ देशों में ऐसा है कि एजुकेशन इज कंपलसरी, मानी इट्स अ क्राइम अगर आप बच्चे को स्कूल नहीं भेजते हो।
जी, ओके ओके
भारत में ऑप्शनल है, ये ये कानूनन है कि भाई आप घर पे अगर पढ़ना है तो पढ़ सकते हो, आप डायरेक्टली एग्जाम भी दे सकते हो दसवीं कक्षा की, मानी एसएससी पहले मैट्रिक कहा जाता था, अब तो दसवीं निकल जाएगी।
ओके ओके, ये नहीं पता था, ये तो बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता है।
हाँ, तो आप it's a right to education में ये भी है कि आप एकलव्य की तरह अपने आप पढ़ सकते हो।
अरे वाह,
तो ये जो बात है वो, वो उन्होंने, क्योंकि वो दोनों शिक्षक थे, तो मेरी माँ ने तो जॉब छोड़ दी, क्योंकि एक को तो रहना पड़ेगा फुल टाइम छोटे बच्चे के पास।
Right, right.
तो मैं खेलते हुए पढ़ा और पढ़ते हुए पढ़ा, लेकिन कुछ टेक्स्ट बुक नहीं पढ़ी कभी मैंने।
ओके.
बच्चों की कहानियां से शुरू हुई, अमर चित्र कथाएं आती थी उस वक्त, इंद्रजाल कॉमिक्स भी आता था मुझे याद है हिंदी में, और गुजराती में भी बहुत सारा बाल साहित्य था।
Okay. Right.
Ramanlal सोनी, जीवराम जोशी, काफ़ी सारे हरीश नायक, यशवंत मेहता, ऐसे लेखक थे जो बच्चों के लिए कहानियां लिखते थे। आज ये प्रथा नहीं रही, अब बच्चे भी ऐसे नहीं रहे कि जो कहानियां पढ़े, वो मोबाइल में व्यस्त हो गए।
Right. राइट.
लेकिन उस वक्त ऐसा गुजराती में आता था बाल साहित्य, तो उस वक्त तो जूले वर्न की साइंस फिक्शन गुजराती में आती थी, वॉल्ट डिज्नी गुजराती में कॉमिक्स आता था।
ओहो। ओके.
आज भी मेरे पास कुछ कुछ वो संग्रह है।
राइट.
तो ये एक संकल्प उन्होंने किया था, रोज की एक किताब लेके आओ।
ओके.
सो वो किताब तो पहले लेके आ जाते थे, कुछ तीस चालीस ले आते थे, लेकिन मुझे रोज की एक देते थे।
ओके.
तो मैं पढ़ते पढ़ते थोड़ा बहुत हिंदी इंग्लिश ऐसे ही सीखा, क्योंकि किताबें आती थी हर भाषा की, मुझे पढ़ने का शौक लग गया।
जी।
और टेक्स्ट बुक नहीं थी, स्कूल का टाइम नहीं था, तो वो सब टाइम इसी में लग गया। तो आज जो मुझे मिला है वो उसकी वजह से मिला है। तो चाइल्डहुड डिफरेंट एजुकेशन हुआ होम स्कूलिंग का, तो उसकी वजह से आज जहाँ पे मैं हूँ वहाँ पे मैं पहुँच सका, क्योंकि उसमें फाउंडेशन आया बोलने का, लिखने का, शब्दों का, सोचने का।
ओके। बहुत राइट.
सबसे महत्व की बात है सोचने का, Independent thinking.
True. Right.
आप अपने हिसाब से मौलिक निरीक्षण कर सकते हो। उन्होंने एक अच्छी बात जो की मेरे माता पिता ने, वो तो छोटा गांव था हमारा, गोंडल नाम है, आ, ये तो इतना बड़ा तो आज भी नहीं है, तो हम वहीं पे बड़े हुए।
Yes, yes, I know. Yes. Right.
तो उन्होंने एक वहाँ के महाराजा साहब थे, वो बड़े फेमस थे, भगवत सिंह जी, उनकी एक लाइब्रेरी थी, वो भी बड़ी मुझे बड़ी हेल्पफुल हुई, हाँ, एक्सेस थी, और आज भी है वो लाइब्रेरी।
एक्सेस थी उसकी आपको। हम्म। ओके।
तो उन्होंने भी काफ़ी सारी किताबें वहाँ पर रखी हुई थी।
ओके।
तो मैं, जैसे मैंने कहा, पूरी अनकन्वेंशनल भाषा भी ऐसे सीखा, विज्ञान भी ऐसे सीखा, सब कुछ में कोई कन्वेंशनल तरीका ही नहीं था, परंपरागत कोई सोच ही नहीं थी, औपचारिकता नहीं थी।
तो सीधा टेन से ही आपने शुरू किया है सर?
स्कूलिंग जो एग्ज़ाम दी और स्कूलिंग, उसमें एक अच्छी स्कूल थी वहाँ पे, विद्या मंदिर, और उसके शिक्षक जो थे उन लोगों को ये प्रयोग पता था कि जय क्या कर रहा है, तो वहाँ से कुछ अच्छे दोस्त भी मिले। और मेरे माता पिता ने ये ख्याल रखा था, जो हमारे दर्शकों को भी शायद अच्छा लगे, कि एक ही सोच की किताब ना आए, मानी सब कुछ आए, उसमें कॉमिक्स भी हो, उसमें साइंस भी हो, उसमें स्पिरिचुअलिटी भी हो, उसमें ओशो भी आ सकते हैं और विवेकानंद भी आ सकते हैं, उम्र के हिसाब से। जैसे जैसे मेरी उम्र बड़ी होती गई तो वो चेंज भी करते गए कि छोटे बच्चों की किताबों से फिलोसॉफिकल थॉट्स वाली किताब, नॉन फिक्शंस। तो मैं सिडनी शेल्डन भी पढ़ सकता था उस वक्त, सिनेमा का मैगजीन आता था स्क्रीन और फिल्म फेयर, वो भी पढ़ सकता था। और वह अब अपनी जो इंडियन इथोस, जैसे गांधी साहित्य है, तो गांधी जी के युग में भी बड़ा साहित्य हुआ, वो भी मेरे घर पे रहता था। तो दोनों साथ साथ चलते थे, ओशो और गांधी साथ चलते थे।
<laughs> Completely opposite point of views, right?
Absolutely. सो तो ये 360 डिग्री विजन जिसको हम कहते हैं ना, वो आ गया पूरा, because of this foundation. और वो आज मुझे मदद कर रहा है।
तो मैं कॉलेज में जब गया तो कॉलेज में मैं तो ऐसा मानता था कि भाई हम आनंद करने के लिए कॉलेज में गए, क्योंकि जो पढ़ना लिखना है वो तो कर चुके हैं। लेकिन वह क्या कि वहाँ पे स्पर्धाएं उस वक्त होती थी, निबंध और वक्तृत्व, यानी ये दो मुझे बड़ी पसंद आती थी, ये दोनों, और क्विज तीसरा। आज मैं ये कंप्लेन भी करता हूँ, मेरे कार्यक्रमों में भी कहता हूँ कि आज के विश्वविद्यालयों में बहुत सारे कोर्सेज चल रहे हैं, लेकिन ऐसे सेल्फ इम्प्रूवमेंट के कॉम्पिटिशन्स इतने ज़्यादा नहीं हो रहे जो हमारे वक्त जितने होते थे। तो मैंने एक कैलेंडर ईयर में जो 365 डेज होते हैं तो 200 कॉम्पिटिशन्स में हिस्सा लिया था एक calendar year.
In one calendar year.
Yes, it was a kind of a record. उस वक्त तो पता नहीं था कि इसे रिकॉर्ड के लिए अप्लाई करना होता है और ये सब, लेकिन है मेरे पास सर्टिफिकेट्स, क्योंकि लोकली भी बहुत होती थी, डिस्ट्रिक्ट में होती थी, यूनिवर्सिटीज़ में होती थी, छोटी वक्तृत्व स्पर्धा, निबंध स्पर्धा।
राइट.
तो चूंकि शब्दों के बारे में मुझे बहुत सोचना नहीं पड़ता था, कागज़ रख के कोई ऐसा नहीं, प्रिपरेशन नहीं करना पड़ता था, तो मैं लिखने बोलने में आदी हो गया। और आज जो आप jay vasavada देख रहे हैं उसके दो ही टाइटल है, एक राइटर है और एक स्पीकर है। तो जो लिखना भी वहाँ से आया, बोलना भी वहाँ से आया, तो आप कह सकते हैं कि एक अच्छी सोच और अच्छा जो अपब्रिंगिंग हुआ माता पिता का, उसकी वजह से ये पूरा, आज वो दोनों दुनिया में नहीं है, लेकिन उनका आशीर्वाद है मेरे साथ। मैं तो मानता ही हूँ कि मुझसे अच्छे लोग हैं, प्रतिभावंत लोग हैं, अच्छे सफल हुए लोग भी होते हैं, लेकिन मैं जो जीवन में थोड़ा बहुत पा सका और आनंद कर सका और दुनिया घूम सका, उसका वजह है माता पिता के आशीर्वाद, उनकी सोच और उन्होंने जो किया, उन्होंने जो फाउंडेशन किया, वही है।
Beautiful. सो पेरेंट्स के लिए अगर कोई एक मैसेज आप यहाँ पे इस इंसिडेंट से देना चाहें कि कई बार आजकल की जो हम पेरेंटिंग अगर देखते हैं तो आजकल की पेरेंटिंग में ज़्यादातर मोबाइल के एक्सेस बच्चों पे बहुत हैं और कई बार सपोज़ वर्किंग पेरेंट्स हैं तो वो कई बार बच्चे पे ज़्यादा फोकस नहीं कर पाते हैं, दोनों में एम्बिशन है तो मोबाइल पे या टीवी पे बच्चा ज़्यादा रह रहा है। और वो जो आपकी बात से एक और चीज़ मुझे याद आ रही है कि आ, मैं भी जब छोटा था तो मेरे मामा हमेशा रात को सोने से पहले कहानियाँ सुनाते थे, स्टोरीज हमेशा सुनाते थे।
हाँ बिल्कुल, यस, बेड टाइम स्टोरीज, रात को सोते वक्त।
यस, तो मेरी स्पीकिंग स्टाइल में भी मैंने देखा कि समहाउ वो आज भी मैं स्टोरीज़ कैरी फॉरवर्ड करता हूँ कि कोई स्पीच हो कुछ भी हो तो वो कहानियों का प्रभाव आज भी रहता है कि वो मेरे टीचिंग स्टाइल में भी कहीं ना कहीं आया है क्योंकि बचपन में वो चीज़ हुई थी। तो आजकल जो मॉडर्न पेरेंट्स हैं, जो वर्किंग पेरेंट्स हैं, what do you think कि उन्हें क्या चेंजेस करने की ज़रूरत है या फिर क्या उन्हें करना चाहिए so that they can also have such an impactful upbringing for their kids? So what's your views on that?
ये बहुत अच्छा बात आपने कहानी वाला जो जिक्र किया, ये पेरेंट्स को तो मैं सबसे पहले कहूँगा, क्योंकि ये स्टोरी टेलिंग तो हिंदुस्तान की विरासत है। हमने तो हमारे जो इथोस है, हमारे जो काफ़ी सारे आध्यात्मिक उपदेश है, उनको भी कहानियों के सांचे में डाल डाल के लोगों तक पहुंचाया है।
Yes.
हजारों साल पहले की हमारी ये विरासत है कि या तो गीत काव्य के माध्यम से प्रस्तुति कीजिए, छंदोबद्ध कीजिए, भगवत गीता सॉन्ग, श्लोक है, आप गा सकते हैं इसको, और या तो फिर कहानियों के माध्यम से कीजिए, पंचतंत्र।
श्लोक बना दीजिए मन, यस, राइट राइट,
तो ये हमारी विरासत है, तो ये तो करना ही चाहिए पेरेंट्स को। ये बात से तो मैं पूर्ण पूर्णतः सहमत हूँ, मेरे साथ भी हुआ है। एक बात जो मैं कहता हूँ कि भाई पेरेंट्स को कृष्ण की तरह एक हाथ में बांसुरी रखनी चाहिए और एक हाथ में सुदर्शन रखना चाहिए। ये मेरा तरीका है कहने का कि भाई बांसुरी मानी आप दो, प्यार भी दो, मोहब्बत दो, बच्चों के साथ वक्त बताओ, उसको उसको करने दो, उसको इंडिपेंडेंस दो। जो मेरे पिताजी कहते थे कि भाई फ्रीडम टू have some mistakes in your life, आज़ादी तो उसको कहते हैं, अब गलती करने की आज़ादी तो आज़ादी। अब अब ये क्योंकि मैंने आज़ाद किया है आपको, लेकिन आपको ऐसे करना है, ऐसे जीना है, ऐसे कपड़े पहनने, ऐसी बात करनी है, ऐसा खाना है, तो तो आज़ादी कहाँ हो गई? ये तो विथ इंस्ट्रक्शंस आती है। तो जब आप गलती करोगे तो जिम्मेदारी का बोझ आएगा आपके ऊपर, आपको लगेगा कि ये तो मैंने गलत किया, फिर आप सीखोगे उसमें से और फिर दूसरी बार नहीं करोगे। ऐसा नहीं कि गलती को रिपीटेशन, वो ये भी कहते थे कि गलती को फिर फिर बार बार दोहराना गुनाह होता है।
अलग अलग कर लो, सेम को वापस ना करो बस।
<laughs> हाँ, वापस ना करो, सीखो उसमें से।
यस,
लेकिन आपको मैं फ्रीडम इसलिए देता हूं कि आप जिम्मेदार इंसान बनो। हर बार तो माँ बाप साथ में नहीं आ सकते। मेरी माँ एक बात कहती थी, वो भी बड़ी इंटरेस्टिंग आज अप्लाई हो सकती है। वो कहती थी कि भाई बच्चों को आप ऐसा मत बड़ा करो कि वो उसको जैसे रेशम का रास्ता मिलेगा, मखमली कोई ऐसा कोई कालीन बिछा के लोग रखेंगे आपके लिए, लेकिन उनके पांव इतने मजबूत बनाओ कि वो किसी भी कंटक पत्थर पे भी चल सके। उनको ऐसा अपब्रिंगिंग तो अब कैसे दो? तो सुदर्शन मानी आपके पास अनुशासन होना चाहिए पेरेंट्स के पास कि भाई ये डिसीजन मेकिंग का अनुशासन। अनुशासन का लोग लोग डर में प्रयोग करते हैं, देखो ऐसा करोगे तो ये हो जाएगा, ये तो डर हो गया, तो सजा की धमकी हो गई। नहीं, वो मेरे पेरेंट्स क्या करते थे जो मैं सीखा उनमें से, कि आपको डिसीजन लेना पड़ता था। अनुशासन ऐसे कि भाई जैसे मैं गांव में मेला लगता था, छोटा था तो मेले में हम जाते थे तो हमें तो सब कुछ आइसक्रीम भी खाना है, पकौड़े भी खाने हैं, वो जो बैठना है हर जगह राइड्स में सब में। तो मुझे कहते थे कि भाई देखिए हमारे पास बीस रुपये है, अगर वो भी उनके पास सौ रुपये फिर भी कहते थे कि बीस रुपये है। अब तुम्हें आज तय करना है कि आज तुम क्या करोगे, बाकी कल करेंगे। तो यू हैव टू डिसाइड कि भाई आज मैं सिर्फ आइसक्रीम खाऊंगा, या तो मैं आज ये एक राइड में बैठूंगा या दो राइड में बैठूंगा। उस जमाने में सस्ते थे सब कुछ चीज़ें, तो बीस रुपये में भी आप चार पांच चीज़ें कर सकते थे। तो डिसीजन मेकिंग आ गया, टाइम मैनेजमेंट आ गया, खेलते हुए यूं ही मजा करते हुए और आराम से आ गया कि भाई ये करना है, ये नहीं करना है, हमें हमें चूज करना है, we have to pick something. Process करना पड़ता है ना, एनालाइज करना पड़ता है छोटे बच्चे को भी कि ये मैं करूंगा या नहीं करूंगा। सब एक साथ नहीं हो पाएगा,
राइट, तो उसकी चॉइस मेकिंग भी शेप हो रही है, ही is able to, या
शेप हो रही है एग्जैक्टली। और ऐसा भी नहीं कि उसको वंचित किया जा रहा है, क्योंकि आज अगर मैंने नहीं किया तो कल तो है ना, कल वो आएगा, लेकिन आज के लिए मुझे चूज करना है, मुझे पसंद करना है।
तो ये आज बड़ा इंपॉर्टेंट है। मैं देखता हूँ कि वक्त नहीं है पेरेंट्स के पास, एक करियर एम्बिशन वाला मामला, और उनको लगता भी है कि हमने इतने साल पढ़ाई की, इतनी कुछ हमने हासिल किया, तो हम अगर उसका उपयोग नहीं करेंगे और सिर्फ घर पे बैठ के बच्चों को बड़ा करेंगे तो उसका मतलब क्या है। तो मैं कहता हूँ कि आप थोड़ा मैनेजमेंट कीजिए, अगर दोनों करियर में है माँ बाप दोनों, तो थोड़ा टाइम का मैनेजमेंट कीजिए कि भाई मैं तो पिताजियों को भी कहता हूँ, माताजियों को तो सबको लोग कहते ही है हमारे यहाँ कि ऐसा कीजिए ऐसा कीजिए। मैं पिताजियों को कहता हूँ कि भाई आपका भी बच्चा है, ऐसा नहीं है कि भाई सिर्फ एक फीमेल के ही रिस्पॉन्सिबिलिटी रहती है उसको बड़ा करने की। तो अब तो ऐसा है कि भाई आप भी घर पे थोड़ा टाइम दो, अपनी वाइफ अगर कोई करियर वुमन है तो उसको अपने काम पे जाने दो और आप कहो कि आज मैं संभाल लेता हूँ, आज इसको मैं कंप्लीट करूँगा, ये करूँगा। ऐसा नहीं कि आप घर पे ही पढ़ाओ, पढ़ाओ अच्छी स्कूल में पढ़ाओ, लेकिन स्कूल में आठ घंटे रहता है बच्चा, बाकी की पूरी जीवन तो आपके साथ रहता है, तो आपको ये करना पड़ेगा। असेंबली लाइन प्रोडक्शन है स्कूल तो तो, तो वो सब बच्चे को एक ही तरीके से सिखाएंगे। अब आपके संस्कार क्या है, आपका तरीका क्या है, आपका जीवन क्या है, उसका जो रिफ्लेक्शन आएगा बच्चों में, तो आप वक्त दोगे तभी आएगा। तो उस ज़माने में मेरी माँ भी करियर वुमन थी, उसके पास तो गवर्नमेंट जॉब थी जो उस ज़माने में बड़ी रेयर मानी जाती थी फॉर फीमेल, तो उसने वो छोड़ दी। एजुकेशन वाली गवर्नमेंट जॉब, अच्छी सैलरी, पा, पापा से उनकी ज़्यादा अच्छी सैलरी थी, उन्होंने छोड़ दी। तो इसलिए छोड़ दी कि भाई उन्होंने ये कहा था कि भाई या तो मुझे एक डिसीजन लेना था कि भाई बच्चे को मेरे जीवन में आना देना है या नहीं देना है, मैं माँ बनूंगी या नहीं बनूंगी। ये कि भाई मैं माँ बनूंगी, ये मेरा एक कॉन्शियस डिसीजन था कि मैं माँ बनूंगी।
यस,
तो अब माँ बन चुकी हूँ तो ये भी एक, जिसको हम कहते हैं कि भाई ये मेरे जॉब ली है, मेरा डिसीजन है, तो ये भी मेरा एक डिसीजन है कि मुझे माँ बनना है तो माँ बनना है, तो मैं हंड्रेड परसेंट माँ बनूंगी, फिफ्टी परसेंट माँ नहीं बनूंगी। ये उस जमाने में तो बड़े होके ये सब बातें सुनी उनके पास।
बहुत ही कितनी क्लैरिटी ऑफ थॉट, कितना बढ़िया क्लैरिटी है थॉट प्रोसेस में।
जी जी, तो मैंने इसीलिए आपको बताया कि भाई जो कुछ पे आया है वो वहीं से पाया है।
Beautiful,
तो उनकी ये जो बात थी कि भाई फिफ्टी परसेंट मदर नहीं होंगी, होगी तो हंड्रेड परसेंट होगी, अगर टीचर भी होगी तो हंड्रेड परसेंट होगी, करियर भी करूंगी तो हंड्रेड परसेंट करूंगी, तब किया तब हंड्रेड परसेंट किया, वक्त घड़ी में वक्त देखे बगैर किया। और आज भी अगर माँ बनना है तो वह कोई कॉन्शियस डिसीजन है, वरना काफ़ी सारे लोग बच्चे नहीं भी ले आते हैं जगत में, हम भी नहीं ले आएंगे।
perfect. I think beautiful analogy कि बांसुरी भी रखें और सुदर्शन भी रखें, दोनों रखें पेरेंट्स के लिए। एक बहुत अच्छा टिप यहाँ पे इंसाइट मिला है हमें। मूविंग ऑन जय जी की uh, कई बार जब आप एक ये अनऑर्थोडॉक्स तरीका था एक राइटिंग में करियर बनाना, तो क्या इनिशियल फेज़ में कोई डाउट रहता था, कोई चैलेंजेस आते थे? सो आप कैसे खुद को इंस्पायर करते थे उस टाइम पे, या उन चैलेंजेस को कैसे ओवरकम करते थे? आपका सेल्फ टॉक कैसा रहता था? क्योंकि बहुत से लोग हैं जो they want to start something, even writing में हो या कोचिंग में हो या बिजनेस में हो, तो कई बार इनिशियल फेज़ के अंदर वो एक जो इनर कॉन्वर्सेशन होता है उसमें कई बार रेजिस्टेंस आता है, सेल्फ डाउट आता है, तो how you use to deal with that and कैसे उसको आपने पार किया?
हाँ, ये बड़ा अच्छा सवाल है आपका, क्योंकि ये ज़्यादातर लोगों वो जो फिनिश्ड प्रोडक्ट है वही देखते हैं, तो उनको तालियां दिखाई देती है, तपस्या दिखाई नहीं देती।
Yeah.
तो ये मैं बार बार कहता हूँ मैं भी कि वो आपने तो, क्योंकि काफ़ी सारे यंग लड़के आते हैं और कहते हैं कि हमें मोटिवेशनल स्पीकर बनना है, हमें बेस्ट सेलर राइटर बनना है। तो मैं कहता हूँ कि बनना है ऐसे तो नहीं बन बना जा सकता, हर किसी को कुछ ना कुछ बनना ही है, उसकी एक पूरी प्रोसेस होती है। और अगर वो आप पसंद करोगे तो मैं मैं अपने हिसाब से उसको मेरे सांचे में डाल के ऐसा कहता हूँ कि आप अपनी सफलता पसंद नहीं कर सकोगे। हर किसी को सफल ही होना है, लेकिन हर कोई तो सफल नहीं होता। तो तो आप फिर हम कहते हैं कि किस्मत है, भगवान है, आशीर्वाद है, ये है, वो है, लेकिन आप अपना संघर्ष पसंद कर सकते हो, उसमें कोई किस्मत नहीं है, उसमें कोई देव देवी तत्व नहीं है। You have to select your struggle.
Right.
क्योंकि मैंने जैसे मैंने बताई किया कि भाई मैं जॉब भी नहीं करूंगा, मेरी माताजी का देहांत हुआ तो तब मैंने जॉब छोड़ दी, तो मैंने जॉब की ही नहीं। <clears throat> तो ये मेरा स्ट्रगल था। I I choose my struggle, I picked up my struggle. क्योंकि लिखने में इतने पैसे एक साथ नहीं मिलते थे कोई। अच्छा लगता था कि भाई हम लिख रहे हैं, छप रहा है, लोग पढ़ रहे हैं, लेकिन उस ज़माने में तो इतना डिजिटल वाला मीडिया भी नहीं था इन अर्ली 2000। तो नाम होता था, दाम नहीं मिलता था। तो लोगों को लगता था कि लेखक मानी बड़ी चीज़ है, लेकिन अखबार में भी इतने वो कोई स्टैंडर्ड नहीं थे कि इतने बड़ा पैसे मिल जाए, इतनी कोई रॉयल्टी नहीं थी। धीरे धीरे ग्रेजुअली 10-12 सालों के बाद ही हुआ। तो तब तक मैं अपने हिसाब से जिया और मैंने तो तय किया था कि 18 साल के बाद मैं अपने खर्च की जिम्मेदारी खुद लूँगा। कि बड़ा ही इस तरीके से हुआ था कि माँ बाप से प्यार से प्यार लेना है, उनका संगात लेना है, स्नेह लेना है, पैसे नहीं लेने हैं।
तो पहली किताब कब लिख दी थी आपने? फर्स्ट बुक किस एज पे आ गई थी?
टू थाउजेंड वन में वन में
2001 में। तो उस समय क्या उम्र रही थी आपकी पहली बुक के टाइम?
टू थाउजेंड वन में सत्ताईस साल
27 की एज पे आपने अपनी पहली किताब लिख दी थी।
जी पहले किताब अहमदाबाद में एक नवभारत पब्लिकेशन है, वहाँ से आई थी नवभारत में से।
लवली। यस I know, Navbharat में पब्लिश की।
और उनको चंद्रकांत बख्शी, जो अब नहीं है लेकिन बड़े लेखक थे हमारे गुजराती में, और उनका बड़ा नाम था उस वक्त। तो उन्होंने मेरे आर्टिकल पढ़ के उनको रेकमेंड किया कि ये लड़का बड़ा अच्छा लिखता है और मुझे अच्छा लगता है इसको पढ़ना, तो आप ऐसा कीजिए कि इनका आ, कुछ कीजिए, ये इसका कुछ छाप दीजिए।
सो बिकॉज़ ऑफ हिम ये उन्होंने उसकी प्रस्तावना भी लिख दी और किताब भी आई।
तो ये जो, ये जैसे आपने ये पॉइंट बताया कि कई बार हम किसी चीज़ पे एक राइट इंटेंशन से काम करते हैं तो कई बार हम कहते हैं कि बहुत सारी यूनिवर्सल फोर्सेस हैं जो अलाइनमेंट में आती हैं, सपोर्ट करती हैं। सो uh, आपका क्या व्यू है इसके ऊपर, क्या आप इसमें बिलीव करते हैं और how it shaped your life?
मैं मानता हूँ कि there is an X factor. अब लोग उसको अलग अलग नाम से बुलाते हैं, अपनी अपनी आस्था का विषय है।
Yes.
जो कि जो हिंदू होगा तो, और हिंदू में भी अपने अपने जो भगवान होते हैं, किसी को ऐसा लगता है गणपति बापा ने कर दिया, किसी को लगता है कृष्ण ने कर दिया, मुस्लिम होंगे तो उसको लगता है अल्लाह ने कर दिया, क्रिश्चियन होंगे तो लगे गॉड ने कर दिया। उसमें भी अपने अपने फिर जैसे इंडिविजुअल भी आ जाते हैं कि भाई इस वजह से हुआ, ये इस पीर की वजह से हुआ या इस फादर की वजह से हुआ।
इंडिविजुअल भी आ जाते हैं। यस, पितर की वजह से हुआ।
आ, तो मैं ऐसा मानता हूँ कि जिसको डिवाइन फोर्स हम हमारे शास्त्रों में, अगर आप वेद के पास जाए, सनातन संस्कृति में वेद और उपनिषद, फिर पुराण आए, तो पुराण में तो सब भगवानों की कथा और वो सब है जो पॉपुलर है, लेकिन हमारे वेद और उपनिषद में बड़ी गहन चर्चाएं है कि परमात्मा को उसके रंग नहीं है, आकार नहीं है, सुगंध नहीं है, वो सब फॉर्मलेस है और ये हर कण कण में भी है और वो अव्याख्यायित है।
यस
पूरा ऋग्वेद में तो नासदीय सूक्त है उसके बारे में, तो ये अव्याख्यायित है। और फिर उसने अपनी ये लीला रची, जिसको आप अलग अलग लीला, वो तो आप किसी को भी इंसान को भी मान सकते हो, किसी पशु या पेड़ को भी मान सकते हो कि परमात्मा है, क्योंकि उसकी लीला का ही हिस्सा है। हमारे गुजरात के कवि है नरसिंह मेहता, तो उन्होंने दो ही लाइन में वो सब पूरा आइंस्टाइन कह दिया है। अखिल ब्रह्मांड में एक तो श्री हरि जुजुआ रूपे अनंत भासे। So you are only one in this whole universe. जुजुआ रूपे अनंत भासे मानी in different shape, size and form the energy is same. मानी अब आप, आप गेहूं है तो उसमें से आटा में से आप रोटी भी बना सकते हो, पूड़ी भी बना सकते हो, कचौड़ी भी बना सकते हो, सैंडविच भी बना सकते हो। हर किसी में गेहूं का आटा लगता है, गेहूं का दाना लगता
यस, तो मगर वो एसेंस तो सेम ही रह गया।
है। एसेंस तो सेम ही रह गया,
जैसे कई बार ज्वेलरी में भी होता है कि हम एक ज्वेलरी गोल्ड से नेकलेस भी बना ली, अंगूठी भी बना ली, but the essence is same.
Same. तो ऊर्जा सेम है, मैं इस ऊर्जा में बिलीव करता हूँ। और फिर जैसे अब, अब बचपन की जो अपब्रिंगिंग है, हम आप पे भी होगी, मेरे भी होगी, कि जैसे हनुमान चालीसा का पाठ करते थे या नारायण कवच की स्तुति करते थे या माता जी के गरबा वो वो सब, तो वो तो क्या है, वो सॉफ्टवेयर में आ गया, अब तो वो प्रिंट हो गया, वो तो इम्प्रिंट हो गया, अब जाने वाला है नहीं, टेटू की तरह है। ओके, कलर आप साबुन घिस के निकाल सकोगे, टेटू कैसे साबुन घिस के निकाल सकोगे, तो वो तो मुझ में भी है। लेकिन ये जो डिवाइन फोर्स वाला फैक्टर एक्स है, मैं कहता हूँ कि भाई ये जैसे आप मानते हैं कि भाई मदद करता है। तो मैं मानता हूं कि हाँ, there is something there,
या एक्स फैक्टर बहुत सही बोला आपने, some X factor is there.
X factor है और आपको कनेक्शन बनाना है उसके साथ, ये आपके ऊपर है। जैसे इलेक्ट्रिसिटी तो है, हम बात कर रहे हैं उसमें भी है, और आपको प्लग इन करना पड़ता है, उसका सही डिवाइस चाहिए,
सर्किट को कंप्लीट करना पड़ता है तब वो फ्लो चालू होता है।
फ्लो चालू होता है।
सो, क्या इंटेंशन उस सर्किट को कंप्लीट करती है कि एक एक डीप इंटेंट, एक राइट इंटेंट और plus how hungry we are to achieve what we want. So is that a factor in this intention का रोल है इसमें?
ये ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, क्योंकि जैसे सीक्रेट जैसी किताब है जो वेस्टर्न वर्ल्ड में आई, तो उसमें यही आया कि आप सिर्फ संकल्प कीजिए और फिर यूनिवर्सल फोर्सेस आपको हेल्प करेंगे। उससे आगे का बात कृष्ण ने की है गीता में कि संकल्प कीजिए, ये अच्छी बात है, ऐसा नहीं कि संकल्प नहीं करना है, लक्ष्य तो आपको चाहिए, कहाँ जाना है, क्या करना है, लेकिन कर्म कीजिए।
जी।
सिर्फ संकल्प करके बैठे रहेंगे और एनर्जी आपका काम कर देगी, तो ये तो प्राइमरी स्कूल वाला मामला है। तो मैं कहता हूं कि सीक्रेट प्राइमरी स्कूल की किताब है कि जिसमें ये कहा गया, गलत नहीं कहा, लेकिन ये बच्चों वाला मामला है जी, छोटे बच्चों वाला, कि आप संकल्प कीजिए और पापा आपको आइसक्रीम ला, चॉकलेट ला के दे देंगे।
<laughs>
लेकिन कृष्ण कहते हैं कि भाई पापा नहीं होगे तो क्या करोगे, तो फिर आपको खुद बाहर निकलना पड़ेगा, कमाना भी पड़ेगा। चॉकलेट जैसे पैसे पहले इकट्ठा करो, फिर चॉकलेट की दुकान पे जाना पड़ेगा, फिर चॉकलेट खरीदना पड़ेगा, फिर वो मेल्ट ना हो जाए इस तरीके से आपको संभालना पड़ेगा, और फिर फ्रीज में रखना पड़ेगा, और फिर खोल के खाना पड़ेगा।
Right. So it's combination of action and intention, दोनों के कॉम्बिनेशन में ही अट्रैक्शन पैदा होगा।
Combination of exactly अट्रैक्शन पैदा होगा, और right direction as well, intention, action और राइट डायरेक्शन।
राइट,
वरना आपका डायरेक्शन अगर गलत होगा, आपने कहा भाई, जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूं कि आपने ट्रेडमिल पे दौड़ना शुरू किया, आप पूरा दौड़े, सही तरीके से दौड़े, पसीना पसीना हो गए, और आप कहते हैं कि भाई मैं तो भाई पचास किलोमीटर दौड़ा सपोज, लेकिन आप पहुंचे कहाँ?
पहुंचे कहीं नहीं।
पहुंचे तो कहीं नहीं, वहीं पे खड़े, पचास किलोमीटर दौड़ के भी वहीं है, पचास किलोमीटर तो गांव बदल जाता है, तो क्योंकि डायरेक्शन नहीं था।
सही दिशा में एक्शन लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ये।
एग्जैक्टली
तो जब दिशा की बात आई है तो मुझे एक पॉइंट यहाँ पे लगता है कि जैसे आपको कम उम्र में ये पता लगा कि मुझे राइटिंग में कॉलिंग है और uh, मेरा थॉट प्रोसेस ऐसा है कि मैं अपने शब्दों के ज़रिए लोगों तक पहुँच सकता हूँ। बट बहुत से लोग हैं जिन्हें अपना पैशन या purpose they want to find but they find it difficult कि उन्हें पता नहीं चलता कि मेरा पर्पस क्या है, पैशन क्या है। तो क्या ऐसे तो क्या सिग्नल्स होते हैं या फिर क्या क्या कैसे इंसान अपने सेल्फ रिफ्लेक्शन करे, कंटेम्पलेशन करे या बहुत सारी चीज़ें ट्राई करे, कैसे कोई अपने पर्पस तक पहुंचे कि how person reach there?
ये बात अच्छी है, क्योंकि आपने एक शब्द बोला था सेल्फ टॉक। ज़्यादातर लोग ये नहीं करते, ये मैंने देखा है, वो दूसरों से पूछते रहते हैं कि ये करूँ ये करूँ, अपने आप से नहीं पूछते कि मैं क्या कर सकता हूँ क्या नहीं कर सकता हूँ।
तो जैसे हम थोड़े बड़े होते हैं तो हमें पता चल जाता है कि हमारी रुचि किसमें है किसमें नहीं है, क्योंकि शेपिंग ईयर्स जो हमारे होते हैं उसमें तो चेंज होती रहती है, खाने पीने में भी चेंज होती रहती है, आज ये पसंद आया कल नहीं आता है वही पसंद, पढ़ने में भी चेंज होती रहती है। तो इसीलिए ड्राइविंग लाइसेंस और वो सब वोटिंग राइट्स और वो अठारह साल के बाद रखा है कि भाई पहले अपना चेंज वाला मामला सेट कर लो, फिर फाइनल आप यूथ कहलाओगे। तो ये जो यूथ जब आपकी एज आती है तो थोड़े बहुत सेट हो जाती है आपकी चॉइसेस, प्रेफरेंसेस। उसमें जो आपके डीएनए, आपके जेनेटिक ब्लूप्रिंट का भी रोल है, आपके अपब्रिंगिंग का भी रोल है, दोनों का रोल है। अगर आप जेनेटिक ब्लूप्रिंट में वो होगा ही नहीं और अपब्रिंगिंग में आप कितना भी कर लो,
नेचर एंड नर्चर जो कहते हैं कि दोनों का बैलेंस,
दोनों का बैलेंस है। अब देखिए, एक जैसे एक संगीतकार है, उस्ताद जी है, बड़े गुरु जी है, और वहाँ पे एक शिष्य आता है सीखने के लिए और उसके पास थोड़ा बहुत है प्रतिभा और उसको तराश के हीरा बना के आपको दे देते हैं वापस गुरु जी। ओके, अब सपोज कोई वहाँ पे रसोईया है, काम कर रहा है गुरुजी के साथ, गुरुजी की रसोई बना रहा है, वो शिष्य तो तीन साल रहा गुरुजी के पास, वो तो कुक जो है वो तो बीस साल से रहता है, तो वो क्यों ऊपर नहीं बन पाया?
राइट,
<clears throat> क्योंकि उसकी जेनेटिक ब्लूप्रिंट नहीं है वो।
राइट,
ओके, और अगर जेनेटिक ब्लूप्रिंट है, सिर्फ जेनेटिक ब्लूप्रिंट है और उसको आप नर्चर नहीं करोगे, गुरुजी के पास बैठ के सीखोगे नहीं कि राग क्या है, ये तानपुरा के ऊपर, सितार के ऊपर उंगलियां कैसे घुमानी है, कहाँ पे बंद करना है, कहाँ पे शुरू करना है, तो तो आप बस ऐसे ही बाथरूम सिंगर बन के रह जाओगे। तो दोनों का कॉम्बिनेशन भी होना चाहिए। तो सेल्फ टॉक से आप सब पता चलता है कि मेरी इंक्लिनेशन किस ओर है। और मैं कहता हूं कि इंक्लिनेशन तो बहुत सारी बातों के ऊपर होती है। जैसे मेरी इंक्लिनेशन में एक हॉबी है मेरी सिनेमा, लेकिन मैं तो फिल्मों में कुछ नहीं करता, मैं कोई एक्टर भी नहीं हूँ, कोई फिल्मों का राइटर भी नहीं हूँ और फिल्मों का डायरेक्टर भी नहीं हूँ। तो ये मेरी हॉबी है। You have to learn the difference between hobby and your passion.
Right,
फिल्में देखना मेरी हॉबी है, मुझे अच्छा लगता है, I can be relaxed with it, लेकिन मैं ऐसा नहीं मानता कि उसमें मैं बड़ा क्रिएटिव फोर्स हूँ। तो ये मेरा कॉलिंग नहीं है उसमें ये करने का। ज़्यादा से ज़्यादा मैं किसी को कुछ कहानी के बारे में बोल सकता हूँ या इसका रिव्यू दे सकता हूँ, उससे ज़्यादा मैं अगर कोई आप मुझे कैमरा थमा दे और कह दे कि भाई आप रिव्यू देते हो तो बना लो ना एक मूवी, तो ये मेरी तालीम नहीं है।
<laughs> यस,
और अगर तालीम मुझे लेनी भी है तो उसके लिए मुझे तय करना पड़ेगा कि मुझे लेखक बनना है, स्पीकर बनना है, फिल्म मेकर बनना है, क्या बनना है, क्योंकि उसमें भी पाँच दस साल मुझे लगाने पड़ेंगे अगर मैं चैलेंज के तौर पे भी लेता हूँ तो। तो आपके पास टाइम कितना है आप ये चेक कीजिए, आपके करियर के लिए दिशा नक्की करने के लिए टाइम चेक कीजिए, ट्रेजर भी चेक कीजिए, पैसे कितने हैं, क्योंकि कुछ काम ऐसे होते हैं कि उसके लिए आपको खर्च बहुत करना पड़ेगा सीखने के लिए भी। ड्रीम है लेकिन सीखने के लिए पेमेंट करने का मामला है तो आप चुक जाते हो वहाँ पे। तो टाइम, ट्रेजर, टैलेंट, आपके पास वो टैलेंट है या नहीं। मैं कहता हूँ कि भाई चलो इतनी ऑडियंस तो आती है सुनने के लिए, तो चलो गाने का शुरू कर देते हैं, तो नहीं चलेगा। हिमेश भाई ने सोचा कि भाई चलो इतने लोग तो गाने सुनते हैं तो एक्टर बन जाते हैं, तो नहीं चले।
सही बात है।
<laughs> तो ऐसा नहीं है कि भाई हर बार आप चली जाओगे, अब लोग सुनने के लिए आते हैं, लोग देखने के लिए नहीं आएंगे।
हाँ, तो सोनू निगम ने भी एक्टिंग ट्राई की थी but it didn't work much.
बिल्कुल। और कुछ एक्टर्स भी ऐसे होते हैं जिन्होंने सिंगिंग ट्राई करके देख ली, तो हर कोई किशोर कुमार नहीं हो सकता। तो इट्स अ टफ थिंग। तो जैसे किसी के पास होता है, तो Kishore Kumar was gifted person, कि उनके पास एक्टिंग भी थी, उनके पास सिंगिंग भी थी और फिल्म मेकिंग भी था। लेकिन मोहम्मद रफ़ी साहब भी अच्छे सिंगर थे, तो उनके पास नहीं था, वो सिर्फ गा सकते थे दूसरों के लिए। तो ये सब आपको चेक करना पड़ता है। मैं ये कहता हूं कि सेल्फ टॉक के वजह कोई नहीं करेगा।
राइट, खुद को मतलब गहराई से समझे ही नहीं तो राइट, खुद सेल्फ टॉक से आई थिंक खुद की बहुत डीपर अंडरस्टैंडिंग कई बार आ जाती है, राइट। तो जो जो आपने टैलेंट वाली बात कही कि मेरे में क्या बात है, वो जब समझ में आने लगती है, फिर हम उस पर अगर कुछ एक्शन लें तो कई बार उस एक्शन के फीडबैक से और पता लगता है कि मैं इसमें कितना बेहतर हूँ, इसमें कितना।
और एक छोटी सी बात मैं उसमें ये भी जोड़ना चाहता हूं कि भाई आपको तो लगता है कि मुझ में टैलेंट है, जैसे टाइम भी है मेरे पास, ट्रेजर भी है और टैलेंट भी है। ऐसे लोग मैंने देखे कि उसको लगता है कि मेरे में तो टैलेंट है। तो ये अब सेल्फ टॉक वाला तो मामला आपने ख़त्म कर लिया, आपने तो चेक कर लिया कि है। अब दूसरा स्टेज भी एक है कि आप अपने दोस्तों से, फैमिली के इनर सर्कल से थोड़ी अप्रूवल का भी कोशिश कीजिए कि भाई आपका टैलेंट वो अप्रूव कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। क्योंकि अगर आपको टैलेंट के मामलों से करियर बनानी है, आपको हॉबी रखना है, मुझे सिनेमा एज ए हॉबी रखना है, तो मुझे सिर्फ ओटीटी के सब्सक्रिप्शन पे करने हैं, थिएटर की टिकट पे करनी है और कुछ नहीं करना उसमें।
Yes.
लेकिन अगर मुझे करियर बनानी है तो मुझे कुछ, जैसे मैंने कहानी लिखी या शॉर्ट फिल्म बनाई, तो मुझे दस लोगों को दिखाना पड़ेगा, उनके उनके जो प्रतिभा है उनको स्पोर्टिंगली लेना पड़ेगा।
Yes.
ऐसा नहीं कि मेरी प्रशंसा ही सब करे, वो कह सकते हैं कि यार लिखने में ही अच्छे हो, ये बंद कर दो,
<laughs> हो सकता है।
ओके हो सकता है। तो मुझे चेक करना पड़ेगा, क्योंकि तब आप दूसरों के मर्जी के ऊपर हो ना, तब आपको दूसरों को अच्छा लगेगा या नहीं लगेगा इस चीज पे हो। लाइक ए इलेक्शन, आप कंटेस्ट कर रहे हो इलेक्शन, तो आप तो मानते ही हो कि मैं लीड कर सकता हूं, लेकिन जनता को भी मानना चाहिए ना कि आप लीड कर सकते हो। तो ये सेकंड स्टेज में काफी सारे लोग वो सोचते ही नहीं, वो कहते हैं कि भाई मैंने तो तय कर लिया, मैं यही करूंगा।
यस, तो ये सेकेंड स्टेज में आई थिंक यहाँ से एक पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है that many people they start but they are not mentally strong और tough enough to handle the criticisms और नेगेटिव फीडबैक, because many time ऐसा हो सकता है कि कोई इंसान जब शुरू कर रहा है तो उतना उसमें परफॉर्मेंस नहीं है या कैलिबर नहीं है, बट उसको ये पता है कि ये मेरा टैलेंट है और मैं इस पर मेहनत करके इसको इम्प्रूव करूँगा, बट अर्ली स्टेज के अंदर वो इतना बढ़िया उसमें नहीं है और उसको अगर नेगेटिव फीडबैक मिलता है तो how to handle that negative feedback और क्रिटिसिज्म की उसको कंस्ट्रक्टिवली लेकर के उस पर इम्प्रोवाइजेशन करके और इवॉल्व हो इंसान instead of giving up. So how person handle that criticism?
एक छोटा सा किस्सा है, बना हुआ है, सत्य घटना है। गांधी जी के सचिव थे महादेव भाई देसाई, और गांधी जी को काफ़ी सारे लोग उस जमाने में, जैसे आज कमेंट्स करते हैं सोशल मीडिया में, उस जमाने में खत लिखते थे और गांधी जी जवाब भी देते थे खत के, उनके बड़े बड़े ग्रंथ हैं उसके। तो एक खत गालियों से भरा हुआ है, तो उसमें पिन लगाई हुई थी, आठ पन्ने का खत था, आठ पन्ने पिन से जुड़े हुए थे और उसमें गांधी जी को बड़ी बड़ी गालियाँ दी गई थी। तो महादेव भाई ने सोचा कि भाई बापू को ऐसे खत तो नहीं दिखाने चाहिए, तो उन्होंने सवाल के रख दिया साइड में। तो बापू ने देखा कि क्यों मुझे ये क्यों नहीं दिया, तो उन्होंने कहा कि बापू ये पढ़ने लायक नहीं है, आपके लिए नहीं है। तो दिखाओ तो सही। तो दिखाया तो बापू ने पढ़ा ऐसे उलट पलट के, और फिर वो जो पिन थी वो निकाल के अपनी मेज के ऊपर, अपनी टेबल के ऊपर रख दी। महादेव भाई ने कहा कि बापू मैं इसलिए दिखाना नहीं चाहता था कि बहुत गंदी भाषा में आपके लिए लिखा है तो ये अच्छा नहीं लगता। तो बापू ने कहा कि देखिए कागज़ के दोनों ओर लिखा है, अब इस कागज़ का भी दूसरा कोई उपयोग तो हम कर नहीं सकते, और ये मुझ पे लागू होता है ऐसा मैं मानता नहीं हूँ। ये मेरे लिए लिखा है उन्होंने, ये उन, उन्होंने लिखा है मेरे लिए, लेकिन मैं नहीं मानता कि मैं ऐसा हूँ, तो मुझ पे लागू तो होता नहीं। लेकिन दूसरी बार काने काम आने वाली चीज ये पिन है।
क्या बात है।
ये कागज काम नहीं आएगा, ये गालियां भी मुझे काम नहीं आएगी, क्यों मैं बोलता भी नहीं कि ये काम मैं इससे सीख सकूं, ये पिन दूसरी बार काम आएगी, ये मैं ले सकता हूँ। तो आपकी जितनी नेगेटिव कमेंट्स जो आती है या टीका होती है, तो उसमें से मेरा जो एटीट्यूड है वो ये है कि भाई आप ये पिन वाला मामला देख लो कि पचास लोगों ने कहा, उसमें से लर्निंग वाला पॉइंट कौन सा है। उन्होंने कहा कि भाई ये तुम्हारी शक्ल में पसंद नहीं है, ये तुम तो ऐसे इंसान हो, ये हो वो हो, ठीक है, ये उसका ओपिनियन है। लोग कहते हैं कि भाई ये तुम हो, ये तुम तुम बुरे हो, नालायक हो, शैतान हो, ये हो, ऐसे भी कह सकते हैं, कह सकते हैं। लोग क्रिकेट देखते हुए भी कह देते हैं, लोग कुछ भी कह देते हैं, किसी को भी कह देते हैं। तो ये उनका ओपिनियन हो गया ना। अब ऐसे हम होंगे तो ये पब्लिक ओपिनियन हो जाएगा, नहीं होंगे तो लोग भूल जाएंगे ये ओपिनियन को। तो उसमें हमें फोकस नहीं करना है, फोकस ये करना है कि लर्निंग वाला मामला कहाँ से आता है। जैसे कोई कहता है कि भाई आप ये जो बात कहते हो उसमें अगर ये चीज़ नहीं है, ये गलत है, ये होना चाहिए, तो उसने चाहे वो क्रिटिसिज्म किया, लेकिन मैंने उसमें से कंस्ट्रक्शन निकाल लिया कि ओके इसने मुझे एक नई दिशा बताई कि ये कर सकते हैं हम।
राइट, वो एक मुहावरा भी चलता ना कि सार सार को गही ले थोता दे बगाए, हाँ?
क्या बात है, क्या बात है, वाह।
तो आई थिंक परफेक्टली आपने इसका
ये जितना मैं लंबा बोला आपने दो लाइन में उसका कंक्लूजन कह दिया।
तो बिल्कुल परफेक्टली आपने ये बता दिया कि वो पिन रख लेनी है बस, क्योंकि आजकल सोशल मीडिया पे जय जी देखें कि बच्चे इतने यंगस्टर्स हैं और अभी इतना ग्रो कर रहे हैं, वो माइंडसेट, वो मेच्योरिटी नहीं आई है, तो कई बार ये क्रिटिसिज्म्स को हैंडल करना उनके लिए बड़ा डिफिकल्ट हो जाता है। टैलेंटेड होने के बावजूद जल्दी गिव अप कर देते हैं। तो I am sure that this point will help them.
या डिप्रेस भी हो जाते हैं बहुत, सुसाइडल थॉट्स आने लगता है, मैंने देखा है।
और
बाहर दिखाते हैं कि हम कूल है कूल है, लेकिन अंदर से वो कूल नहीं रहते। तो ये ये आपने अच्छा कहा, और मैं तो मानता हूँ कि कमेंट्स आती है, मैं तो जवाब भी देता हूँ कमेंट्स का। जैसे जैसी कमेंट, मैं अग्निपथ फिल्म का एक डायलॉग है तो अमिताभ बच्चन ने डिलीवर किया था कि सवाल जिस जबान में पूछा जाए जवाब उसी जबान में देना चाहिए।
क्या बात है, <laughs>
तो लोग फूल लेके आपसे बात करेंगे तो आप फूलों की बात करोगे, और गमला लेके आएंगे तो आप गमले की बात करोगे। और ये कृष्ण ने भी सिखाया है।
सही है जी।
अब देखिए, गोपियाँ आएगी तो वो वृंदावन में रास रचेंगे, अगर शिशुपाल या दुर्योधन आएंगे तो वो कुरुक्षेत्र में या सुदर्शन चक्र की भाषा में बात करेंगे।
जी। हाँ, सच ए नाइस पॉइंट, बहुत ही perfect. I think, uh, I think now people will be able to, uh, you know, handle criticism in a more mature and better way.